आज हुन क्राफ 7 का चैप्टर 2 सर्त्रत कार की सुरुवार पढ़ेंगे इसमें हम सर्त्रत कारी बंसों के बारे में जानेंगे पहला हमारा जो बंस हुआ है भै प्रालंबिक तुर्क बंस या गुलाम बंस इसको हम मामलूग बंस भी कहते हैं है इसली बंस दोसरा हास है हमारा फैसा सब्सक्राइबय लीकत में मुंहु मत गौर्म बंस का समयकार 5 Prop 2.16 619 में मुंहमद गौले की म्रत्फ्रियू हो घए नियुक्त कर दिया हैं जब यह पहरत का प्रथम तुर्कशासर के न्युक्त हो गया तब भारत की साथ को समया प्राना डिया यह सासक बना इसने लाहर को अपनी राजदानी बना लिया लाहर को राजदानी बनाया यह बहुत ही ज़्यादा दान प्रिय सासक था यह बहुत ज़्यादा दान करता है जिसको लाकवक्स की उपादी दिन गई यह इस्थापत्त कर्या प्रेमी मी था इसके भवन निर्माण की और बहुत ज्यादा रुची थी इसने भवन निर्माण में कई इमालतों का निर्माण कराया जिसमें कुतुम मीनार कुबत उल इसलाम अड़ाय दीन का जोपड़ा प्रमूख है जब कुतुम मीनार के निर्माण कराया जिसमें इसी समय इसकी म्रत्यू हो गई मैं इसकी म्रत्यू का कारण क्या रहा चौगान खेरने का बहुत ही आदा इसको सौक था चौगान खेरते समय यह घोड़े से गिर गे जिसका नहीं से इसको गंभीर चोटे लगी और इसकी बारा दुक हो गई इसके बार दो हीजिगा यह कर नगूक है कुन सबस्कोर कि इस ने क्या प्रहुत मुक है क्या ना सीजनवाजिया मैं इस ने तो तो दमने से 40 गुलामों का संग्रहन बनाया तुर्क ए चहरगानी जिसको कहा रहा है इसकी सास्तिंवस्ता बहुत ज्यादा अच्छी थी इसले डिली में राजनयतिक प्रसास्तिक बास शांस्कृतिक केंद्र बनाया दिली को और बहुत सारे डिली के लिए और भारत के लि शैनिकुष्ट्र में बहुत सारे काल कि इसने रेक्ता याट्या यु क्रचरं किया भारत में 1260 इसमी में बहुत राइस नहीं पूस्ट में फिलिए तो भी एक्त्याडारी पृथा गया है उसके बारे यूसे पतताना चाहिए जो शासक थे उनको समय पर बेतर मिल सके अगर डर नहींrif के लिए जागीरों के वस्ता कर दी गई जिससे कि जो सासक्त है वह जो मतलब में साहिलिक देवो सासक है और सासकों को अपने नज़न में मतलब उनका प्रमुख माने अब इसने अपने समयकार में मुद्र सुधार भी किया जिसमें चांदी का टैंका और तावे का जीतर पर्मुकुरहाँ इसने अपने जीवनकार में अपना उत्रादिकारी निप्त कर दिया था व्रज्ग्यासुल्तान को जो इसकी पुत्ति थी 1266 में एल्थदमिस्की मृत्त